Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
गुड इवनिंग एवरीवन। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कि कल जब प्रधानमंत्री जी ने द्वारका में यशोभूमि का इनॉग्रेशन करा तो साथ में ही उन्होंने अपने देश के आर्टिसंस और क्राफ्ट पर्सन्स के लिए प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना का लॉन्च करा। फॉर्मली ये स्कीम लॉन्च करी गई। अगर आप पूछो कि ये स्कीम पहली बार इंसेप्ट करी कब गई थी, तो इस साल का जब बजट निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस करा था तो उस वक्त पे उन्होंने इसका हिंट दिया था, स्कीम का नाम जरूर मेंशन करा था कि ऐसा कुछ लॉन्च करा जाएगा। लेकिन अब ये चीज फाइनली फॉर्मली ऑफिशियली लॉन्च हो गई है। अगर आप ये जानना चाहो कि किनको ये, किनके लिए ये बेनिफिशियल रहेगी, तो टेलर कम्युनिटी के लिए, जो धोबी कम्युनिटी है, उसके बाद जो आर्टिसंस हैं, बार्बर कम्युनिटी है, उसके बाद जो बास्केट वीवर्स हैं या डॉल मेकर्स हैं, उसके बाद मेसन्स है ना, मेसन्स के बाद जो अपने पॉट मेकर्स हैं, उसके बाद जो अपना हैमर मेकर्स हैं उनके लिए ये लाभदायक रहेगी। फिर हमारे जो गोल्डस्मिथ सुनियार कम्युनिटी है उनके लिए, फिर जो लॉक मेकर्स हैं, फिर आर्मर मेकर्स हैं या बोट मेकर्स हैं जो कोस्टल एरियाज पे पाए जाते हैं, उसके बाद जो हैंडीक्राफ्ट जो ट्रेडिशनल कारीगरी करते हैं उनके लिए, उसके बाद जो अपने कॉबलर कम्युनिटी है उनके लिए भी ये स्कीम है। तो इन सब सेक्शंस को ये स्कीम इस वक्त पे लाके देना, उसके तीन या चार पहलू हैं जो हमें डिटेल में एज अ ब्यूरोक्रेट या अपने एग्जामिनेशन के लिए भी समझने बहुत जरूरी है। सिर्फ इसका ये एस्पेक्ट मत समझिएगा कि कुछ भी विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना आ गई है तो कुछ पैसा दिया गया होगा, इनको सम्मानित करा जाएगा। इसके बहुत सारे पहलू हैं। सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि जो इस स्कीम का नेचर है, अगर उसकी हम बात करें तो दो तरह की मुख्य सरकार की स्कीमें होती हैं। एक होती है जी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, दूसरी होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। तो ये स्कीम लाई करती है सेंट्रल सेक्टर में। अगर आप पूछो कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, सेंट्रल सेक्टर स्कीमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट स्कीम्स होती हैं जिनमें हंड्रेड परसेंट जो पैसे का कंट्रीब्यूशन रहता है वो सेंटर की सरकार का रहता है। दूसरा, आपने बहुत जगह पे पढ़ा होगा जी कोई सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, है ना। तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में होता है कि भाई साठ रुपए सरकार देगी सेंटर की, साठ प्रतिशत सेंटर की सरकार देगी, चालीस प्रतिशत उस स्टेट की सरकार देगी। और अगर वो स्टेट कोई पहाड़ी स्टेट है या नॉर्थ ईस्टर्न राज्य है जैसे असम, जम्मू कश्मीर, हिमाचल एक्सेट्रा, तो वहां पे क्या होता है, सेंटर नब्बे रुपए देता है और दस रुपए वहां की सरकारें देती हैं। क्लियर? तो लेकिन ये स्कीम सेंट्रल सेक्टर है तो इसका मतलब है कि सौ परसेंट जो पैसा होगा वो सेंटर की सरकार द्वारा दिया जाएगा। अगर आप ये जानना चाहोगे कितना पैसा एलोकेट करा गया है तो तेरह हजार करोड़ रुपए का बजट रखा गया है इस स्कीम के अंदर। उसके बाद चार मुख्य पहलू के अंदर आपको स्कीम को समझना है। अगर आप लोग ये स्कीम से इमेजिन कर रहे हो कि ये हमारे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, रट्टा मार के चला जाएंगे, तो that is not going to solve the purpose. आपने मेंस का ट्रेंड देख लिया है कैसा गया है मेंस, ठीक है। तो सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट के रिलेट करेंगे मिसिंग मिडल। तो ये कॉन्सेप्ट क्या है, मिसिंग मिडल। मिडल में कौन सी चीज है जो मिसिंग है भारत में जिसका ये वैक्यूम फिल करेगा। उसके बाद अर्बनाइजेशन के कॉन्सेप्ट से भी रिलेटेड है कि बहुत लोग जो गांव के लोग हैं, जो ट्रेडिशनल कम्युनिटीज के लोग हैं, वो शहरों में आके बस रहे हैं।
अगर मैं आपको ये बोलूं कि हैंडीक्राफ्ट ट्रेडिशनल इंडस्ट्री को आ, के ऊपर जो नेगेटिव प्रभाव है उसमें से एक फैक्टर गिग इकोनॉमी का भी है, जो ये जोमैटो स्विगी वाले वर्कर्स इनको गिग इकोनॉमी बोलते हैं, तो इनका भी प्रभाव है। उसके बाद इसको रिलेट करेंगे मार्जिनलाइज सेक्शन से जो आपकी इंडियन सोसाइटी का सिलेबस है, ठीक है। एंड लास्टली इसको ट्रेडिशनल इंडियन कल्चर की प्रिजर्वेशन कैसे होगी इससे, उस कॉन्सेप्ट से भी रिलेट करेंगे। तो अगर आप मेंस के नजरिए से जानना चाहो, ये क्वेश्चन इकोनॉमी में, ये क्वेश्चन सोसाइटी में, ये question paper one traditional Indian culture में भी पूछा जा सकता है। ये कैसे करेंगे सबसे एंड में, लेकिन पहले सबके लिए फॉर the entire audience हम देखते हैं स्कीम में है क्या। सबसे पहले अगर मिनिस्ट्री की बात करो तो मिनिस्ट्री इसको नोडल मिनिस्ट्री है जो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई, एमएसएमई मतलब जो छोटी इंडस्ट्रीज होती हैं, ठीक है। तो micro medium and small industries की जो मिनिस्ट्री है वो इस प्रोग्राम को रन करेगी। क्लियर? चलिए उसके बाद अगर आप ऐसे ही UPSC का तैयारी करना चाहते हो तो we have this P2I course from for you. तीनों लैंग्वेजेस में हम हम आपके लिए कोर्स लेके आए हैं, इंग्लिश में भी, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। ये कोर्स 22 ऑफ September से शुरू हो रहा है। इस कोर्स का प्राइस 70,000 है। अगर आप इस कोर्स को डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेल करना चाहते हो तो आप जी एस लाइव कोड इस्तेमाल कर सकते हो, उससे आपको ये कोर्स 29,999 का पड़ेगा, ठीक है। अगर हम आगे बढ़ें, आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मेरे Instagram channel that is G S underscore Gill zero seven और Telegram G S underscore Gill zero seven पे मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और अगर any doubt with respect to mains preparation, mains answer writing, whatever it is, newspaper कैसे, what ever it is, ठीक है, तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर लेना। इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं इस टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा इसके बाद, तो यहाँ से स्कैन कर लीजिएगा। चलिए, सबसे पहले अगर आप इस स्कीम का नाम जानना चाहो तो इस स्कीम का नाम लॉर्ड विश्वकर्मा से पड़ा है। अगर आप विश्वकर्मा जी का जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, जो हिस्टोरिकल रेलेवेंस है उनका भारतीय हिस्ट्री में, तो उनको लॉर्ड या क्रिएटर लॉर्ड बोला जाता है, जिन्होंने इस धरती को बनाया था, ठीक है। और उसके बाद उनको ये भी बोला जाता है कि एक स्थापति वेद था, तो स्थापति वेद की रचना भी इन्होंने ही करी थी। क्लियर? और अगर आप अभी के लिए देखो तो इस दिन को पावन पवित्र माना जाता है, स्पेशली ईस्टर्न इंडिया में इसको बहुत धूमधाम से सेलिब्रेट करा जाता है। एंड इसकी सेलिब्रेशन ऐसे नहीं होती कि मतलब आप कुछ करोगे, इस दिन पे जो लेबरर क्लास होती है, आर्टिसंस क्लास होती है, हैंडीक्राफ्ट क्लास होती है, हाथ से काम करने वाली क्लास होती है, वो अपने टूल्स की पूजा करती है। तो औजार होते हैं जिनसे जिनसे उनका काम चलता है, जिनको उनको वो पूजते हैं इस दिन पे। तो कुछ इसी लॉर्ड विश्वकर्मा जी के नाम पे स्कीम का नाम रखा गया है। उसके बाद अगर आप पूछो कि भाई स्कीम का एम क्या है, अगर आप कल्चरल और ट्रेडिशनल एंगल को एक्सप्लोर करो इस स्कीम में से, तो जो गुरु शिष्य अपना कई प्रथा चलती आ रही है एंशिएंट इंडिया से, चाहे आप बात करो द्रोणाचार्य जी की बात करो, है ना, और और भी बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं इसमें, तो उस प्रथा को भी ये कंटिन्यूड रखेगा। क्लियर? चलिए, उसके बाद इस स्कीम को अगर समझना है ना, और यहां से यह भी सीख लीजिएगा कि अगर कोई भी स्कीम न्यूज में आती है तो उसको अप्रोच कैसे करना है, ठीक है। अगर हम पीएम विश्वकर्मा की बात करें तो आप नॉर्मली पहले कहानी समझो अपने दिमाग में कि हम आर्टिशंस या हैंडीक्राफ्ट्स की मदद करने जा रहे हैं।
अगर किसी भी आर्टिसन या हैंडीक्राफ्ट वाले पर्सन को या क्राफ्ट पर्सन को नॉर्मली भी कोई भी काम शुरू करना है उस कैटेगरी का जो भी हमने पहले कैटेगरीज डिस्कस करी, तो उसको सबसे पहले किस चीज़ की ज़रूरत होगी? उसको ज़रूरत होगी काम सीखने की, स्किल डेवलपमेंट की। स्किल डेवलप करने के बाद उसको किसकी ज़रूरत, जब उसको काम आ गया है उसको ज़रूरत होगी मशीनरी की, कि भाई मेरे पास औजार कहाँ से आएंगे जिनके साथ ये काम अभी मैं सीख के शुरू करूंगा। उसके बाद जब वो काम के औजार आ जाएंगे तो उनको रॉ मटेरियल भी चाहिए होगा। मान लीजिए किसी को लक्कड़ के ऊपर कोई कारीगरी करनी है तो उसको औजार भी चाहिए होंगे, उसके बाद लक्कड़ भी चाहिए होगी, है ना। एंड लास्टली उसको क्या चाहिए होगा, जब उसका सामान बन के तैयार हो जाएगा तो उसको मार्केट सपोर्ट चाहिए होगी, मतलब कौन उसकी ब्रांडिंग करेगा, कौन उसकी मार्केटिंग करेगा, कौन उसका सामान बेचेगा, लोगों तक पहुंचाएगा। ये चार मुख्य पहलू होते हैं इकोनॉमिक्स में अगर हम कोई भी बिजनेस करना चाह रहे हैं तो, ठीक है। अभी इन्हीं चार पहलू पे ही ये स्कीम भी रिवॉल्व करेगा। सबसे पहला क्या है, स्किल डेवलपमेंट का काम, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, स्किल डेवलपमेंट में स्कीम के अंदर क्या रखा है कि सब बंदों को पहले रिकॉग्निशन दी जाएगी। रिकॉग्निशन कैसे दी जाएगी? सुविधा केंद्र हैं जैसे पंजाब में, वैसे ही कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं, सीएससीज हैं बाकी स्टेट्स में, वहां जाके ये आर्टिशंस या हैंडीक्राफ्ट्स अपनी रजिस्ट्रेशन कराएंगे। जब ये रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो इनको एक रिकॉग्नाइज, एज अ रिकॉग्निशन एक सर्टिफिकेट और आईडी इशू करी जाएगी। उस सर्टिफिकेट और आईडी के बेसिस के ऊपर इनको ट्रेनिंग प्रदान करी जाएगी। मान लीजिए अभी आपने किसी भी स्टेट के अंदर कोई डेयरी फार्मिंग का काम शुरू करना है, उसमें आपको लोन तो मिल जाएगा, ठीक है, जिसमें बोलते हैं कम ब्याज पे लोन मिल जाएगा मुझे सरकार की तरफ से, सब्सिडी की तरह लोन मिल जाएगा और सब्सिडी भी मिलेगी। लेकिन उसका क्राइटेरिया क्या होता है, आपको 15 या 20 दिन का किसी भी जगह पे जहां पे सरकार ने जो भी कॉलेजेस वगैरह फिक्स करे हुए हैं वहां पे डेयरी फार्मिंग की पहले ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है, फिर आप एलिजिबल हो गए। तो उसी तरीके से इनकी स्किल डेवलपमेंट के लिए सबसे पहले इनको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। जब इनके पास आईडी आ गई तो सरकार इन्हें खुद से ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और पहले 5 से 7 दिन, मतलब 40 घंटों की आसपास की ट्रेनिंग है। अगर ये वो ट्रेनिंग, बेसिक ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे तो ये एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन उनमें से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको ये उत्सुकता होगी भाई हमें और जानना है इस चीज़ के बारे में, तो उनके लिए एक अगला लेवल ट्रेनिंग का निर्धारित करा गया है। उस लेवल में जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स होंगे वो 15 दिन की एडवांस ट्रेनिंग के लिए भी एनरोल कर पाएंगे, ठीक है। और जब उनका ये ट्रेनिंग पीरियड, सॉरी ये रुपये मैंने 5 लिख दिया यहाँ पे, यहाँ पे 500 रुपये है, ठीक है, याद रखिएगा। अभी मान लीजिए कोई गरीब घर का लड़का है, ठीक है, उसको ये ट्रेनिंग करनी है और वही अपनी जो उन दिनों जब वो ट्रेनिंग नहीं पे ट्रेनिंग पे नहीं गया था, उन दिनों वही अपनी फैमिली के लिए कमा रहा था, तो उन दिनों उसकी फैमिली का खर्चा कहाँ से चलाया जाएगा, इस चीज़ के लिए भी सरकार ने ध्यान दिया है। तो जब वो ट्रेनिंग पे जाएगा उसको पर डे 500 रुपए का स्टाइफन भी दिया जाएगा ट्रेनिंग पीरियड के दौरान ही। अब पहला लेवल पूरा हो गया जो हमने पिछले में से करा था स्किल डेवलपमेंट का, ठीक है। तो स्किल डेवलपमेंट लेवल होने के बाद इंसान को काम आ गया। अब उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए जी पैसा।
ठीक है, तो रॉ मटेरियल के लिए उसको चाहिए पैसा, इसके लिए सरकार ने इसमें क्रेडिट यानी कि लोन का प्रावधान भी रखा है। सबसे पहले जो ये लोन होगा वो किस नेचर का होगा? अभी आप किसी बैंक से लोन लेने जाओगे, वो आपको पूछते हैं भैया आप कोलेटरल क्या रख रहे हो, या तो घर के ऊपर लोन मिलेगा, गाड़ी के ऊपर लोन मिलेगा, या जमीन के ऊपर लोन मिलेगा। तो सबसे पहले इन कैटेगरी वाले लोगों को सरकार बोल रही है कि जी कोलेटरल फ्री लोन मिलेगा। ठीक है, आपको कुछ अपनी चीज रखनी नहीं पड़ेगी, भाई मेरे घर पे ऊपर लोन दे दो, नहीं ऐसा कुछ नहीं। तो सबसे पहले लोन कोलेटरल फ्री होगा, लेकिन अभी लोन कोलेटरल फ्री है तो किसी ना किसी की गारंटी तो लगेगी। वो गारंटी कौन देगा? सरकार इसमें खुद गारंटी देगी। क्लियर? तो इसमें credit guarantee government of India देगी। जो लोन है इनको वो दो ट्रांच में दिया जाएगा। ट्रांच का मतलब होता है, मान लीजिए पहली बार इनको एक लाख रुपए का लोन दिया जाएगा और एक लाख रुपए का लोन देके इनको दिए जाएंगे अठारह महीने की, डेढ़ साल में आप चुका दीजिए। अगर आपने एक लाख का लोन लिया, उससे अपना काम शुरू करा, आपने अठारह महीनों में हमें वो लोन वापस चुका दिया, तो दूसरा ट्रांच दिया जाएगा। दूसरे ट्रांच में जो दो लाख रुपए दिया जाएगा और इसको वापस चुकाने की जो टाइम लिमिट होगी वो तीस महीनों की होगी। क्लियर? तो ये इसमें क्रेडिट की प्रावधान भी है। उसके बाद जो इंटरेस्ट रेट इनको लगेगा वो पांच परसेंट का लगेगा। एंड इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन मतलब यानी कि जो ब्याज के ऊपर इनको सब्सिडी वगैरह मिलेगी, इजी भाषा में आपने इंटरेस्ट सबवेंशन समझा तो ब्याज के ऊपर की सब्सिडी, वो आठ परसेंट की जो सब्सिडी है वो अगेन वही मिनिस्ट्री जो इसको चला रही है, ministry of medium small micro small and medium enterprise, MSME ministry, वो इनको देगी। क्लियर? चलिए उसके बाद अगर आगे बढ़ो तो हमें मशीनरी भी चाहिए रॉ मटेरियल के बाद। तो टूल किट के लिए जो इनके औजार हैं उसके लिए इनको पंद्रह हजार रुपए एज अ ग्रांट दिया जाएगा। ग्रांट मतलब वो पैसा इनको वापस चुकाना नहीं है। जैसे रॉ मटेरियल लेने के लिए इनको क्रेडिट लोन देना था, वो इनको चुकाना था अठारह महीनों में और तीस महीनों में, ये इनको चुकाना नहीं पड़ेगा। तो जो भी इनकी टूल किट्स हैं वो पंद्रह हजार रुपए इनको अपनी टूल किट्स लेने के लिए इंसेंटिव मिलेगा। क्लियर? उसके बाद लास्टली इसी स्कीम के अंदर एक नेशनल कमेटी फॉर मार्केटिंग को निर्धारित करा गया, उसको रोल दिया गया है कि सबसे पहले तो आप इनको एक क्वालिटी का सर्टिफिकेट दोगे कि भाई इसका माल क्वालिटी का है। फॉर एन एग्जाम्पल, अभी आप कोई लोहे की चीज लेने जाते हो या पाइप वगैरह लेने जाते हो, उस पर क्या देखते हो भाई आईएसआई का मार्का है, तो इनके प्रोडक्ट्स को वो वेरिफिकेशन कौन देगा? ये नेशनल कमेटी फॉर मार्केटिंग इनको एक क्वालिटी सर्टिफिकेशन इशू करके देगी। उसके बाद यही चीज, मान लीजिए अभी अपना कोई बिजनेस शुरू करना है, उसमें आप क्या देखते हो भाई मैं अपनी ब्रांडिंग कैसे करूंगा, प्रमोशन कैसे करूंगा, उससे क्या होता है लोगों को पता चलेगा इस चीज के बारे में, राइट? तो उनको ब्रांडिंग और प्रमोशन यही करके देंगे। फिर आजकल जमाना क्या है अमेजॉन का, फ्लिपकार्ट का, इनको ई कॉमर्स के साथ भी जोड़ेंगे, ठीक है जी। एंड लास्टली जो ट्रेड फेयर एडवर्टीजमेंट, इसका मतलब मैं अभी समझाता हूं। जब आपको याद होगा जब हमने भारत मंडपम पर डिटेल डिस्कशन करी थी, हमने ये बोला था कि इसके पहले यहां पे प्रगति मैदान होता था जहां पे जो ट्रेड फेयर लगता था। अभी इस बिल्डिंग को आगे चलकर ट्रेड फेयर के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और ये भारत मंडपम की जो बिल्डिंग बनी है सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की लागत से, उसको यूज करा जाएगा एमएसएमई, स्मॉल फार्मर्स या अपने ट्रेडर्स या आर्टिशियंस या हैंडीक्राफ्ट्स पर्संस की जो चीजें बना रहे हैं वो हाथ से, उनको वर्ल्ड के सामने प्रोजेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो वही कुछ रोल रहेगा भारत मंडपम का। तो भारत मंडपम जो इनका हमने ये एस्पेक्ट डिस्कस करा कि ट्रेड फेयर्स में इनकी एडवर्टीजमेंट करी जाएगी, तो वो भारत मंडपम के जरिए करी जाएगी, ठीक है। भारत मंडपम मतलब के जरिए नहीं, एक अहम रोल जो निभाएगा इसमें वो भारत मंडपम का रोल रहेगा, ठीक है। उसके बाद ऐसा हमें करना क्यों चाहिए, क्योंकि जो भारत की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री का एक्सपोर्ट है उसका पोटेंशियल और भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। अभी अगर मैं बात करूं कि कितने का जो हमारा एक्सपोर्ट है वो है 4.35 बिलियन यूएस डॉलर्स का, ठीक है। और जो पोटेंशियल बताया जा रहा है वो 12 बिलियन डॉलर्स के आसपास का बताया जा रहा है। तो स्क्रीन के जरिए वो चीज भी हम उसको टैप कर पाएंगे, एक्सपोर्ट पोटेंशियल जो इसका है, ठीक है जी। चलिए आगे, इसके बाद अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो सबसे पहले आर्टिसन या क्राफ्ट पर्सन होना चाहिए जो हाथ से जो हाथ से इस्तेमाल करके औजारों का अपनी कलाकारी को प्रे, प्रेजेंट करे, ठीक है। उसके बाद आपका जो एज है वो 18 साल की उम्र होनी चाहिए और जो आप उस फैमिली से बिलोंग करते होने चाहिए जो ट्रेडिशनल इस काम में इन्वॉल्व्ड है, ठीक है। क्योंकि गुरु शिष्य की प्रथा क्या होती है, गुरु शिष्य में मान लीजिए गुरु को नॉलेज थी उसने अपने शिष्य को दी, तो इसी तरह से जो मान लीजिए आपके फादर किसी उस इंडस्ट्री में जो भी 18 नाम थे उनमें से किसी में काम कर रहे हैं, उनके पास नॉलेज है तो वो अपने बेटे को देंगे, वो आगे उसको देगा। तो कुछ इस तरह की फैमिलीज को, और स्पेशली इस पे फोकस करा जाएगा ओबीसी क्लास फैमिलीज में, तो उनको ये चीज प्रदान करी जाएगी। मिनिमम एज आपकी 18 होनी चाहिए। उसके बाद बेनिफिट्स की जो रिस्ट्रिक्शन है, रिस्ट्रिक्शन मतलब कि एक फैमिली में मान लीजिए 4 बेटे हैं तो एक फैमिली में से एक बेटे को ही ये स्कीम का लाभ मिलेगा। और फैमिली की जो डेफिनेशन रखी गई है वो ये है कि एक हस्बैंड होना चाहिए, एक वाइफ होनी चाहिए और उनके अनमैरिड बच्चे, वो एक फैमिली कहलाएगी, ठीक है। मान लीजिए कल को शादी करके दो जो भाई थे वो अलग हो जाते हैं तो फिर दोनों अपना लाभ उठा सकते हैं अलग अलग तरीके से, लेकिन जब तक अनमैरिड हैं तो माता पिता और दो जो अनमैरिड बच्चे हैं उनके, उनको एक ही फैमिली समझा जाएगा, क्लियर। और गवर्नमेंट सर्विस में जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है, और उनकी फैमिली एलिजिबल नहीं रहेगी। चलिए उसके बाद आगे जो मैं आपको बात बता रहा था कि how this topic will be relevant for your mains. अभी मिसिंग मिडल का आपको प्रॉब्लम पता है, तीन सेक्टर है भारत में, agriculture, manufacturing and service sector. तो आइडली वर्ल्ड ओवर क्या ट्रेंड पाया जाता है, देखिए एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग एंड तीसरा होता है सर्विस सेक्टर। अभी एग्रीकल्चर के सेक्टर की प्रॉब्लम क्या है, यहां पे भारत में एग्रीकल्चर सेक्टर से जो इनकम होती है वो इन तीनों सेक्टर्स में से सबसे कम होती है, लेकिन जो लोग इन्वॉल्व हैं एग्रीकल्चर में वो सबसे ज्यादा हैं। उसके बाद सबसे ज्यादा इनकम होती है सर्विस सेक्टर में, यानी कि आपका IT sector, ठीक है, लेकिन लोग जो इसमें इन्वॉल्व है वो सबसे कम है। तो अभी प्रॉब्लम आई कहां पे, भारत ने सीधा एग्रीकल्चर से सर्विसेज पे शिफ्ट करा, ये सेक्टर छोड़ दिया, अभी मान लीजिए एग्रीकल्चर का कोई परिवार है, एजुकेशन लेवल्स आपको विलेजेस में पता है। अभी क्या आपको लगता है कि वहां के परिवार का कोई लड़का जिसको अच्छी एजुकेशन जो गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ा है कि बहुत कम चांसेस हैं कि सर्विस सेक्टर में आके एमएनसीज में काम कर पाएगा, लेकिन उस इंसान को जो एग्रीकल्चर में है उसको ये बहुत प्रोबेबिलिटी है कि हाथ वाला काम सिखा के, जो मान लीजिए कोई भी अगर वो कारपेंटर का काम सीख ले या आईटीआई वगैरह कर ले तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में वो एडजस्ट हो सकता है। तो ये स्कीम जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर वाला मिसिंग मिडल है उसको पूरा करने में मदद करेगी। तो एक ये भी एंगल UPSC एक्सप्लोर कर सकता है कि जो विश्वकर्मा, Vishwakarma Scheme है अपनी कौशल वाली, है ना, तो ये मिसिंग मिडल को एड्रेस करने में कैसे मदद करेगी। तो हर एक सेक्टर का पोटेंशियल बता सकते हो पूछ के। दूसरा एस्पेक्ट अर्बनाइजेशन, ठीक है, ये सेक्टर मिसिंग होने की वजह से जो भी फैमिलीज ट्रेडिशनली सेक्टर में काम कर रही थी उनको क्या लगता है कि यार इतनी इतनी आमदन है नहीं है, मेरे पास इनिशियल कैपिटल कहां से आएगा जहां से मैं काम शुरू करूंगा, शहर में चलते हैं जोमैटो वगैरह में मोटरसाइकिल वगैरह चला के पैसे कमा लेंगे, ठीक है। तो ये अर्बनाइजेशन का जो प्रॉब्लम आ रहा है, अर्बनाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, उसको भी जो अर्बन रूरल डिवाइड और अर्बन, अर्बन एरियाज में पॉपुलेशन बढ़ रहा है। आप दिल्ली का एग्जाम्पल लगा लीजिए, पंजाब और दिल्ली दो अलग-अलग मतलब स्टेट्स हैं, but if you compare the population, Delhi की पॉपुलेशन पंजाब से ज्यादा है और पंजाब की जो टेरिटरी है वो दिल्ली से कहीं ज्यादा है। अगर लैंड की बात करो पंजाब की लैंड बहुत ज्यादा है, दिल्ली की पॉपुलेशन पंजाब से भी ज्यादा है, ठीक है। तो ये जो अर्बनाइजेशन का प्रॉब्लम उसमें हल हेल्प करेगा हमें। उसके बाद मार्जिनलाइज सेक्शंस, तो वो तो नॉर्मली इस स्कीम का जो अगर डायरेक्टली पूछा जाएगा क्वेश्चन तो मार्जिनलाइज सेक्शंस की हेल्प कैसे करेगा, जो भी हमने सेक्शंस करे उन सबके लिए आप बेनिफिट्स लगा सकते हो कि उनकी स्किल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, उसके बाद उनको कोलेटरल फ्री लोन्स प्रोवाइड करने के लिए, उसके बाद उनकी जो, अ, जो प्रोडक्ट्स उनके आउट प्रोडक्ट्स आएंगे उनकी मार्केटिंग के लिए ये स्कीम हेल्प करेगी। एंड लास्टली देखो इनमें बहुत सारी जो चीजें हैं वो भारत के आर्ट एंड कल्चर के साथ रिलेटेड हैं। आपने डॉल्स वाला इंसान देखा, उसके बाद आपने गोल्ड स्मिथ्स देखे, उसके बाद आपने बास्केट वीवर्स देखे, उसके बाद आपने बोट बनाने वाले देखे। ये सब क्या है? ये भारत का आर्ट एंड कल्चर तो है। तो पीएम जो विश्वकर्मा कौशल योजना है ये भारत का आर्ट एंड कल्चर प्रिजर्व करने में भी हमारी मदद करेगा, ठीक है। तो कुछ इस नजरिए से होलिस्टिकली देखते हैं क्वेश्चंस को या टॉपिक्स को जो भी न्यूज में होते हैं। So that was analysis for today's video. I hope you like it. What are your views about it? Do mention in the comments. Thank you so much. See you guys in the next one.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।